नवंबर 2019 को special window for affordable and mid income housing के नाम से एक डिस्ट्रेस फंड का ऐलान किया गया। देश भर में अटके हुए प्रोजेक्ट्स पूरे करने के लिए यह फंड लाया गया। अब तक SWAMIH fund के जरिए 108 प्रोजेक्ट्स को फाइनल अप्रूवल मिल चुका है, 143 प्रोजेक्ट्स को आंशिक मंजूरी मिल चुकी है। इन प्रोजेक्ट्स में SWAMIH fund के जरिए एक लाख पचास हजार घर पूरे करने का लक्ष्य रखा गया है। इन आंकड़ों से इतर ये फंड अटके प्रोजेक्ट्स के लिए कितना मददगार है, फंड के साइज को बढ़ाने को लेकर क्या खबरें हैं, ऐसे ही कुछ सवाल को, ऐसे कुछ सवालों को जानने की कोशिश करते हैं एसबीआई कैप वेंचर में स्वामी इन्वेस्टमेंट फंड के chief investment officer Irfan Kazi से। अ, काजी सर, Zee Business पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा पहला सवाल ये होगा कि फिलहाल SWAMIH fund में क्या अपडेट है, SWAMIH fund कैसे RealEstate को सपोर्ट कर रहा है, कितने प्रोजेक्ट नोटिफाई हुए हैं, कितने प्रोजेक्ट को फाइनल अप्रूवल मिल चुका है और कितने घर पूरे करने का लक्ष्य रखा है आपने?
नमस्कार दीपक ji, and thank you so much for giving me a chance to update आपके व्यूअर्स को uh, कि SWAMIH fund में क्या हो रहा है। तो हमने शुरुआत की थी about two years ago, right? आज तक हमने अभी फाइनल uh, अप्रूवल दिया है 108 प्रोजेक्ट्स को, प्रीलिम अप्रूवल दिया है 143 प्रोजेक्ट्स को। लेकिन ये नंबर्स uh, का, का मतलब कुछ नहीं होता जब तक हम कहें कि इससे हम लोग घर कितने कंप्लीट करने वाले हैं। तो फाइनल अप्रूवल से हम लोग तिरसठ हजार, सिक्सटी थ्री थाउजेंड होम्स कंप्लीट करने वाले हैं, प्रीलिम अप्रूवल से हम लोग एटी फोर थाउजेंड होम्स कंप्लीट करने वाले हैं और दोनों को मिलाकर 251 प्रोजेक्ट्स में हम लोग ऑलमोस्ट 1,50,000 होम्स कंप्लीट करने का टारगेट रखे हैं। हमने लास्ट टू इयर्स में 108 प्रोजेक्ट किए, पूरे इंडस्ट्री ने मिलाकर उतने प्रोजेक्ट्स नहीं किए। तो स्वामी खुद, स्वामी अकेले इंडस-, पूरे इंडस्ट्री के मुकाबले ज्यादा प्रोजेक्ट्स कर रहा है और ये बात you know जाहिर है एक, एक, एक सेंस में, क्योंकि we are a distressed arbitrage, distressed fund and you know the industry was going through a fair share और maybe an unfair share of trouble in the last two years.
हम्म। Uh, Irfan साहब, SWAMIH fund भारत का लार्जेस्ट सोशल इम्पैक्ट फंड है। बीते दो साल में SWAMIH fund के चलते स्टक प्रोजेक्ट के पूरे होने की उम्मीदें जगी हैं, लेकिन प्रोजेक्ट के चुनाव की प्रक्रिया, लैंडिंग टाइम थोड़ा स्लो है। कैसे इसमें तेजी आ सकती है ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रोजेक्ट तक SWAMIH fund की पहुंच हो?
तो देखिए, uh, the kind of companies we interact with, the kind of projects that we deal with, uh, ये प्रोजेक्ट्स बहुत टाइम से रुके हुए हैं, ये कंपनीज काफी डिफिकल्टी में है, उनके एम्प्लॉयज ने उन्हें छोड़ दिया है, प्रोजेक्ट के अप्रूवल्स लैप्स हुए हैं, कस्टमर्स ने लिटिगेशंस शुरू कर दिया है। ऐसे प्रोजेक्ट्स हमारे पास आते हैं SWAMIH fund में फंड करने को। तो हम लोग जहां तक इंटरनल प्रोसेस है, जहां तक हमारी अंदर, अंदर की प्रक्रिया है, उसके अंदर हम लोग you know we try to be as fast as possible. लेकिन अगर प्रोजेक्ट का एनवायरमेंटल अप्रूवल लैप्स हुआ है और उसके मिलने को तीन चार महीने लगेंगे तो उसका हम लोग कुछ नहीं कर सकते। अगर You know due diligence करते वक्त अगर हमें कुछ फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन चाहिए कंपनी के बारे में, और आप समझ सकते हैं ये कंपनी का प्रोजेक्ट लास्ट पाँच साल से अटका हुआ है, तो कंपनी के ऑडिटेड अकाउंट्स भी अवेलेबल नहीं है, कंपनी के पास अप्रूवल्स की कॉपी भी नहीं है, तो उसके वजह से टाइम बहुत ज्यादा लगता है।
दूसरे फंड के मुकाबले इसे कैसे अलग और बेहतर मान सकते हैं?
स्पेसिफिक क्वेश्चन आंसर करने के पहले मैं एक और स्टैट्स आपको देना चाहता हूं कि we are India's largest social impact fund. हमने अभी तक 2700 घर हैंडओवर कर चुके हैं, यानी लोग, आ, लोगों को ये घरों की चाबी मिल चुकी है, राइट? और इसके अलावा there are about 6000 homes which are ready for possession, और हम इसलिए कह रहे हैं ready for possession simply because ये प्रोजेक्ट्स ने ओसी के लिए अप्लाई किया है, जैसे ही ओसी आएगा हैंड पोजेशन और हैंडओवर हो जाएगा। लेकिन हमने you know SWAMIH fund और फंड के मुकाबले में किस तरह से डिफरेंट है, तो मैं थोड़ा you know I have always maintain कि there are three और four C's which define the SWAMIH fund. तो एक तो हम लोग एक बहुत क्रेडिबल इंस्टीट्यूशन है, we have built that credibility by a track record, by, by you know completing projects and so on. That's one. Second, we are the only fund which is focused on construction and not on repayments, focused on project activity and not on account behavior. तो उस मुकाबले हम बैंक्स या कोई भी एनबीएफसी से अलग है। तीसरा, पहले ये कभी हुआ नहीं करता था, हमारे स्वामी ने ये शुरुआत की कि हम कंप्लीट फंडिंग देते हैं, हम एक सेगमेंट ऑफ फंडिंग नहीं देते, एक पोर्शन ऑफ फंडिंग नहीं देते, हम सेल्स और रिसीवेबल्स पर रिलाई नहीं करते। जब हम कहते हैं कि हमारे पास फंड्स हैं और हम प्रोजेक्ट कंप्लीट करने वाले हैं, तो हम वो प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकेंगे, you know, regardless of what happens in the external environment. But एक और चीज में हमने देखा है कि हम लोग दूसरे फंड से काफी डिफरेंट है, वो है कि SWAMIH fund by itself acts as a catalyst, यानी कि हमारे सिर्फ नाम से, हमारे प्रोजेक्ट के में प्रेजेंस से लोग पैसा देने लगते हैं, लोग घर खरीदते हैं, डेवलपर की कैश फ्लो सिचुएशन इंप्रूव होती है, जिससे उन्हें हमारे पैसों की कम जरूरत पड़ती है।
जी, लंबे समय से SWAMIH fund के साइज को बढ़ाने की बात चल रही है। जाहिर है अभी जो साइज है उसमें लिमिटेड स्टक प्रोजेक्ट को ही पूरा किया जा सकता है, उन्हें ही फंड किया जा सकता है। फंड का साइज बढ़ाने को लेकर क्या उम्मीदें हैं, क्या खबरें हैं?
तो हमने जो भी प्रोसेस करने के थे, इन्वेस्टर अप्रूवल्स लेने के थे, वो ले लिए हैं। गवर्नमेंट ने हमें यू नो सॉफ्ट इंडिकेशंस दिया है कि जितना, जितने पैसे की जरूरत है प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने को, उतने पैसे दिलाए जाएंगे। देखिए, we are a distress fund.
हम्म।
जितना डिस्ट्रेस एनवायरनमेंट में रहेगा उतनी जरूरत पड़ेगी for a SWAMIH fund.
Hmm.
If the environment improves, if uh, cash flows improve, if receivables improve, if sales in, in, uh, improve, if costs do not increase like they're increasing right now, uh, because of the global situation and you know the pandemic situation in the in the very recent past, right?
hmm. Hmm.
Uh, if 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 the situation does not improve, more funding will be required from us.
Hmm.
If the real estate situation improves, less funding will be required from us.
Hmm.
Uh, in either case, the uh, you know uh, ये बात यही है कि SWAMIH fund है, uh, जितना जरूरी हो, जितना कैपिटल रिक्वायर्ड है, उतना कैपिटल हमारे पास है.
Okay. हम्म।
That is the important uh, thing to note.
Irfan साहब, स्वामी जैसे दूसरे फंड लाने की जरूरत है क्या? इसी में एक और चीज ऐड करना चाहूंगा कि जो मैकेनिज्म SWAMIH fund में इस्तेमाल हो रहा है, जिससे मिनिमम रिस्क बन रहा है, यही मैकेनिज्म, यही प्रक्रिया क्यों नहीं दूसरे फ्रेश फंड में बन सकती है ताकि स्ट्रेस की हालत ही ना बन पाए और पहले से ही हम इतना ड्यू डिलीजेंस कर लें जिससे प्रोजेक्ट में पैसा फंसे ना।
Very interesting question. I think uh, uh, ये जरूर होगा, uh, whether we do it or some other fund does it. But uh, we have in that manner changed the way lending is done to or investing is done in real estate. Uh, हमने कुछ ज्यादा बड़ा काम नहीं किया है, हमने सिर्फ इतना किया है कि एक एक पहले you know you correctly estimate the amount that is required, और टू उसको बहुत you know keep controls on it, supervise the expenditure, paid the vendors directly, pay the suppliers directly, ताकि पूरा पैसा प्रोजेक्ट में ही जाए। Uh, this kind of lending or this kind of investing can be for distressed projects in the residential sector, like we've shown is possible. It can be for distressed uh, projects in other sectors, hmm. and it can be for you know any kind of lending for that matter, right? Uh, if if that happens, if all lending follows this approach and style uh, of calibrated uh, disbursements hmm. against expenditure, uh, उम्मीद करते हैं कि स्ट्रेस uh, uh, उत्पन्न ही नहीं होगा।
बिल्कुल, यानी बड़ी बातें जो निकल कर आ रही हैं कि फिलहाल SWAMIH fund के जरिए स्टक प्रोजेक्ट में एक लाख पचास हजार घरों की डिलीवरी सुनिश्चित हो गई है। नोटिफाई प्रोजेक्ट्स के लिए जितने कैपिटल की जरूरत है SWAMIH fund के पास मौजूद है, यानी पैसों की दिक्कत नहीं है। साथ ही जरूरत के मुताबिक फंड का साइज बढ़ाने को लेकर भी रास्ते खुले हुए हैं। प्रोजेक्ट्स के अप्रूवल को लेकर स्लो प्रोसेस पर सवाल जरूर उठ रहे हैं, लेकिन इसे रफ्तार देने की जरूरत है और प्रयास भी किए जा रहे हैं। लेकिन ओवरऑल SWAMIH fund ने डिस्ट्रेस प्रोजेक्ट्स पूरे कर रहा है, लोगों की पोजीशन, लोगों को इसमें पोजीशन मिल रही है, इससे हाउसिंग सेक्टर में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट देखने को मिल रहा है। बहुत शुक्रिया आपका इरफान साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस चर्चा में पूरी बात SWAMIH fund की पूरी डिटेल बताने के लिए।